महादेव जी का आत्मा कह रहे हैं, मेरे बच्चे, आज जो तुम्हें यह संदेश प्राप्थ हुआ है, वह बहुत ही गुप्त संदेश है, तुम्हें इस संदेश को अकेले में पढ़ने की आवश्यक्ता है, अपने जीवन में चमतकार के लिए इस वीडियो को लाइक कर दी महादेव जी का आशिरवाद प्राप्थ करने के लिए हर हर महादेव जी लिख दीजिए, आप आपका पूरा परिवार, पर मेरा आशिरवाद सदा सर्वदा बना रहेगा, तो वीडियो को शुरू से अंद तक जरूर देखिएगा, मेरे बच्चे, आज जो तुम्हें यह संदेश प्राप्थ हुआ है, वह बहुत ही गुप्त संदेश है, तुम्हें इस संदेश को अकेले में पढ़ने की आवश्यक्ता है, मेरे बच्चे स्वर्ग से, यह गुप्त संदेश मैं सिर्फ तुम्हारे लिए ही लेकर आया हूँ, यह संदेश तुम्हें बताता है कि तुम्हारी शक्तियां जिसे तुमने सीमित माननी है, दरसल वह बिलकुल भी सीमित नहीं है, तुम्हारे पास अपार शक्तियां है, लेकिन अभी तक तुमने उसे अपनी संपूर्ण चरण तक पहुचा नहीं है, इस संसार को मैंने बनाया है, और साथ ही साथ तुम सभी को य मैं तुम्हारी इस अद्भूत यात्रा में हर पल तुम्हारे साथ हूँ। जो तुम्हारा विकास करेंगे। तुम उनके साथ रहकर सदैव कुछ नया सीखोगे। मेरे बच्चे, अगर तुम भी अपने जीवन में मदद की कामना करते हूँ, तु यस टाइप करो। मैं समय समय पर तुम से मिलने इसलिए आता हूँ, क्योंकि मैं तुम्हें चुना है। तुम एक विकास का स्रोध हो। तुम्हें अपने जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसलिए तुम्हें अपने जीवन में बहुत कुछ सीखना है। मेरे बच्चे, अगर तुम्हारा जीवन अंधकार में है या जीवन में तुम्हें अपना कोई उदेश दिखाई नहीं देता, तो मैं तुम्हें उसे पाने में तुम्हारी संपूर्ण सहायता करूँगा. आज तुम्हारा जीवन अंधकार में इसलिए है क्योंकि कल तुम्हें खुद इस अंधकार को दूर करने वाली रोशनी बना है तुम्हें वह उजाला बना है जिसे तुम दूसरों के जीवन के अंधकार को समाप्त कर सको तुम्हारा जन्म बुराई को खत्म करने के लिए ही हुआ है और इस राह पर चलने के लिए तुम्हें रास्ते में दिखाऊंगा तुम्हें वह सभी चीज बताऊंगा जिससे तुम दूसरों के जीवन के अंधकार को दूर कर सको तुम्हारा जन्म एक सूची समझी योजना है जिसे इस धर्ती पर होना ही था अगर आप भी इन बातों पर यकीन करते हैं तो अपने जीवन में बदलाव दाने के लिए 500-100 पेचाफन टाइप करें कल महादेव आपकी सभी प्रश्णों का उत्तर है बस आवश्यकता है तो सच्चे मन से महादेव को अपनी इच्छा खाने की और अपने जीवन के अनसुझे सवालों को पूछने की महादेव आपकी सहायता अवश्य करेंगे महादेव ने आपके मार्ग को सीधा और सपष्ट रखा है जिस पर चल कर आपको अपने प्रश्णों के उत्तर को कालीना है इन सभी इम्तिहानों में महादेव आपको हमेशा राह दिखाएंगे और आपके साथ सदैव बने रहेंगे आप एक पवित्र आत्मा है इस संसार को आवश्यक्ता है इस गुप्ट संदेश को अपना बनाने के लिए हर हर महादेव अवश्य लिखे मेरे प्यारे बच्चे आने वाले सूमवार को तुम्हारे लिए बहुत बड़ा दिन होने वाला है यदि तुम्हें यह संदेश प्राप्थ हुआ है और तुम इस संदेश को सुन रहे हो तो तुम्हें इस से बहुत बड़ा लाब अवश्य प्राप्थ होगा उसे दिन तुम्हें कोई ऐसा मिलने वाला है जो तुम्हारे जीवन में बहुत बड़ा बतलाव लाएगा वह तुम्हारी सारी समस्याओं को दूर करने का सामर्थे रखता है वह तुम्हें कुछ ऐसा रास्ता दिखाने वाला है जिसे तुम बहुत दिनों से खोज रहे थे किन्तु तुम्हें समझ नहीं आ रहा था कि तुम क्या करो तुम एक बहुत बड़ी असमंजस में थे, तुम्हारे सामने कई रास्ते थे, पर तुम इस दुविधा में थे कि तुम किस रास्ते को चुनो, वह व्यक्ती जो मैंने तुम्हारे जीवन में भीज रहा हूँ, वह व्यक्ती तुम्हें मार्क दर्शन देगा, वह तुम्हें बताया कि तुम्हें अपने जीवन में आगे क्या करना है। वह तुम्हें जो कुछ भी बतायक उसकी बातों का अनुसरण करना। क्योंकि उसकी बातों को उसके द्वारा दिये हुए ख्यान को अपना कर तुम अपने जीवन की आर्थिक समस्या को ठीक कर सकते हो। तुम्हारे जीवन में यदि किसी प्रकार की समस्या है, चाहे वह तुम्हारे रिष्टे में हो, चाहे तुम्हारी सफलता में रुकावट आ रही हो, या चाहे तुम्हारी आर्थिक स्थिती बिगडी हुई है, तुम्हारा स्वास्थ्य बिगडा हुआ है, किसी भी प्रकार क समस्या है वह उसे दूर करेगा दूर करने का रास्ता बताया वह व्यक्ति स्वयम मेरा रूप लेकर तुम्हारे जीवन में प्रवेश कर रहा है अगर आप मुझ में अपनी भक्ति रखते हो तो मेरी इस वीडियो को शेर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ ही मेरा भाग्यशाली अंक 888 सी लिखकर मुझे अपनी की स्वीकृति प्रदान कर देना मेरे बच्चे स्वर्ग से यह गुप्त संदेश में सिर्फ तुम्हारे लिए ही लेकर आया हूं यह संदेश तुम्हें बताता है कि तुम्हारी शक्तियां जिसे तुमने सीमित मान ल है और साथ ही साथ तुम सभी को यह मौका भी दिया है कि तुम अपनी पूर्ण क्षमताओं पर काम कर सको तुम जितनी अपनी छुपिक क्षमताओं पर काम करोगे उतना ही तुम अपने विकास की ओर आगे बढ़ पाऊगे मैं तुम्हारी इस अद्भुत यात्रा में हर प के सभी कासन को दूर करने की पूरी कोशिश करता हूं हमेशा उन्हें सही मार्क दिखाता हूं जिस पर चलकर वह अपनी मंजिल को प्राप्त करते हैं तुम्हारे जीवन में तुम्हें कुछ ऐसे व्यक्ति या प्राप्त होंगे जो तुम्हारा विकास करेंगे तुम उनके साथ रहकर सदैव कुछ नया सीखोगे मेरे बच्चे अगर तुम ही अपनी जीवन में मदद की कामना करते हो तो यस टाइब करो मैं समय समय पर तुम से मिलने इसलिए आता हूँ क्योंकि मैं तुम्हें चुना है तुम एक विकास का स्रोध हो तुम्हें अपनी जीवन में महत्वपूर्ण भूमी का निभाई है इसलिए तुम्हें अपनी जीवन में बहुत कुछ सीखना है मेरे बच्चे अगर तुम्हारा जीवन अंधकार में है या जीवन में तुम्हें अपना कोई उत्तेश्य दिखाई तो मैं तुम्हें उसे पाने में तुम्हारी संपूर्ण सहायता करूँगा। तुम्हारा जन्म एक सूची समझी योजना है जिसे इस धर्ती पर होना ही था। अगर आप भी इन बातों पर यकीन करते हैं तो अपने जीवन में बदलाव लाने के लिए 555 टाइप करें। आपके मार्ग को सीधा और स्पष्ट रखा है। जिस पर चलकर आपको अपने प्रश्णों के उत्तरकों का लेना है। इन सभी इंतिहानों में महादेव आपको हमेशा राह दिखाएंगे और आपके साथ सदैव बने रहेंगे। आप एक पवित्र आत्मा है जिसकी इस संसार को आवश्यक्ता है। इस गुप्त संदेश को अपना बनाने के लिए हर हर महादेव अवश्य लिखें। मेरे प्यारे बच्चे आने वाले सुमबार को तुम्हारे लिए बहुत बड़ा दिन होने वाला है। यदि तुम्हें यह संदेश प्राप्त हुआ है और तुम इस संदेश को सुन रहे हूँ तो तुम्हें इससे बहुत बड़ा लाभ अवश्य प्राप्त होगा। तुम्हें कोई ऐसा मिलने वाला है, जो तुम्हारे जीवन में बहुत बढ़ा बदलाव लाएगा, वह तुम्हारी सारी समस्याओं को दूर करने का सामर्थ्य रखता है। वह तुम्हें कुछ ऐसा रास्ता दिखाने वाला है जिसे तुम बहुत दिनों से खोज रहे थे, किन्तु तुम्हें समझ नहीं आ रहा था कि तुम क्या करूँ, तुम एक बहुत पड़ी असमंजस में थे, तुम्हारे सामने कई रास्ते थे, पर तुम इस दुविधा में थ वह तुम्हें जो कुछ भी बताया, उसकी बातों का अनुसरण करना, क्योंकि उसकी बातों को उसके द्वारा दिये हुए घ्यान को अपना कर, तुम अपने जीवन की आर्थिक समस्या को ठीक कर सकते हो, तुम्हारे जीवन में यदि किसी प्रकार की समस्या है, चाहे बह त चाहे तुम्हारी सफलता में रुकावट आ रही हूँ, या चाहे तुम्हारी आर्थिक स्थिती बिगड़ी हुई है, तुम्हारा स्वास्त्य बिगड़ा हुआ है, किसी भी प्रकार की समस्या है, वह उसे दूर करेगा, दूर करने का रास्ता बताया, वह व्यक्ति स्वयम न केजने का निर्णय लिया है यदि तुम उसे अपने जीवन में चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में 555 जरूर लिखना मेरे बच्चे उसे व्यक्ति का पूरे प्रेम और सम्मान से स्वागत करना मैं जानता हूँ अब तुम्हारा प्रश्न केवल यह होगा कि तुम उसे व्यक्ति उसके सामने कह दो तो समझ जाना वह व्यक्ति वही है वह व्यक्ति जैसे ही तुम्हें मिलेगा और तुम्हें इस बात का आप हंस हो जाएगा तुम उसे अपने मन की हर बात कह देना अपनी हर समस्या का दीना और फिर तुम खुद उसे चमतकार को देखोगे कि वह तुम्ह जो भी रह दिखाएगा वह तुम्हारी वर्तमान स्थिती को पूरी तरह से बदल देगा मेरे बच्चे मेरे बात को याद रखना वह तुम्हारी हर उसे स्थिती में सहायता करेगा जिसमें तुम्हें सहायता की आवश्यक्ता है, जिसमें कोई तुम्हारा साथ नहीं दे रहा है, वह तुम्हारे लिए एक देवदूत बन कर आएगा, क्योंकि तुम इसके हकदार हो। हाँ, मेरे बच्चे, तुम्हारे कठिन तपस्या का ही यह परिणाम है, जो मैं उकसे तुम्हारे जीवन में भेज रहा हूँ। मेरे बच्चे, यदि तुम चाहते हों कि तुम्हारी किस्मत चमक उठे, तुम्हारे भाग्य में एक बहुत बड़ा बदलाव आए, तो तुम कमेंट सेक्शन में चार बार आठ लिखो, फिर तुम खुद देखोगे कि तुम्हारी सभी समस्याओं का अंत होना प्रारंब हो चाहेगा, तुम्हारे जीवन में खुशियों की एक नई किरण का प्रवेश होगा, और वह तुम्हारे जीवन में इस प्रकार से रोशनी को भड़ देगी, कि तुम्हें फिर कभी किसी अंधकार का सामना करना ही नहीं पड़ेगा, मेरे बच्चे एक बात का याद रखना, इस गलती को मत करना, वह व्यक्ति तुम्हें जो भी सलाह दे, जो भी करने को कहें, तुम्हें वैसा ही करना है, उसकी हर बात को मनाना, किसी भी बात को मन नहीं करना, हो सकता है, तुम्हें उसकी कोई बात ठीक ना लगे, लेकिन मेरे बच्चे तुम्हें फिर भी उसकी बा मुझे पता है, तुमने अपनी जीवन में बहुत से ऐसे लोगों का सामना किया है, जिनकी बातों को मान कर तुम सदा ही किसी समस्या में ही फन से हो, और इसलिए अब तुम्हारा विश्वास दूसरों से उठ गया है, तुम्हारा मन नहीं करता कि तुम किसी की भी बात का करो, तुम्हें किसी पर भी अब विश्वास करने का मन नहीं करता, लेकिन मेरे बच्चे यह मेरा भेजा हुआ दूद है, इसलिए मैं तुम्हें इस संदेश के माध्यम से अवगत करा रहा हूँ, आने वाले सुनबार को जो भी व्यक्ति तुम्हें मिले, जिससे तुम्हा हाँ, तुम अपने जीवन में उन उंचाईयों को छोने वाले हो, जिन्हें छोने का इंतजार तुम कब से कर रहे हो, मैं स्वयम तुम्हें जीवन में बहुत उंचा उठने का वर्दान दे रहा हूँ, इस वर्दान को प्राप्त करो, इस वर्दान को प्राप्त करने के बा तुमने बहुत आंसु बहा लिया, अब और नहीं मेरे बच्चे, अब केवल तुम्हारे मुख पर मुस्कान ही होगी, तुम्हें उन सभी देवी देवताओं का आशीरवात प्राप्त होने वाला है, जिनकी तुम्हें आवश्यक्ता है, अपने जीवन में आगे बढ़ाने के लिए अपने इस कठिन परिस्थिती से बाहर निकालने के लिए, सभी समस्याओं को हल करने के लिए, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, तुमने बहुत सारे सपने देख रखे हैं, और उनके लिए तुम बहुत अधिक कठिन परिश्रम भी कर रहे हो, लेकिन तुम इस बात से अंजान हो, कि तुम से कुछ कमी रह रही है, जिस कारण तुम अपनी मन्जिल तक नहीं पहुँच पा रहे हो, और मैं इसी लिए अपने उसे दूद को तुम्हारे जीवन में भेज रहा हूँ, ताकि वह तुम्हारा सही मार्क दर्शन कर सके, उसके मार्क दर्शन के बाद तुम स्वयम में एक अनोखा सा बदलाव देखोगे, तुम्हारी उर्चा दुगनी दिगुनी हो जाएगी, तुम्हारे मन में अब तक जिस भी प्रकार के नकारात्मक विचार आ रहे थे, वह सभी विचार दूर होने लगेंगे, तुम्हें केवल सकारात्मक ही नजर आए तुम्हारे अंदर एक ऐसी उर्चा का विकास होगा, जो तुम्हें इतनी शक्ति देगी, कि तुम्हें यह महसूस होने लगेगा, कि बस अब तुम अपनी मन्जिल के बहुत करीब आ गए हो, तुम इतने दिनों से जिसकी आशा कर रहे थे, जिसके लिए मुझे प्रार्थ कर रहे थे, वह तुम्हें मिलने वाला है, यदि तुम चाहते हूँ कि तुम्हें मेरा यह आशीरवाद प्राप्त हूँ, तो कमेंट सेक्शन में मेरा मंत्र ओम नमा शिवाय अवश्य लिखना तुम्हारा कल्यान हूँ